Hi friends welcome to Huneza's world और मैं हुनेज़ा आज फिर आपके सामने अपनी कुछ नई स्टोरी लेकर आई हूँ। ये जो मैं फ़िश दिखा रही हूँ, ये फ़िश कुछ एक महीना पहले हमारे घर आई थी। मेरी बेटी ने और मेरे शौहर ने इसे लेकर आए थे। इसका नाम हमने ब्लूबेरी रखा हुआ है और ये बहुत ही प्यारी है, फ़ाइटर कहते हैं इसे। और मुझे इसे फ़िश में इंटरेस्ट ज़्यादा है नहीं, खाने में है वो अलग बात है। <laughs> पर क्योंकि फ़िश में क्या होता है कि हमें हर पंद्रह दिन में, दस दिन में इसका पानी चेंज करना पड़ता है। क्योंकि मेरे हस्बैंड जो है बार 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 इसमें दिन में तीन से चार बार इसको खाना खिलाते हैं, जिससे ये पानी ख़राब कर देती है। क्योंकि वो आधा तो खाना खाती नहीं है और उस खाने की वजह से पानी पूरा ख़राब हो जाता है और उसको क्लीन करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? मेरी है। और लेके आने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? उन लोगों की है। तो क्या है ना, घर की औरतों का यही काम है कि हस्बैंड और बच्चे लेकर आते हैं, कोई भी पालतू जानवर या कोई भी चीज़ें और उनको जो सब देखभाल करना है वो घर की औरत करेगी। तो इसी से मुझे याद आया फ़िश से कि एक हादसा मेरी लाइफ में घटा था जो मैं आपको शेयर करना चाहती हूँ। एक बार क्या हुआ कि मेरे शादी से कुछ दिन पहले मैं आपको बताती हूँ, मेरे डैड को ना बहुत शौक़ था फ़िश पालने का तो बहुत सारे फ़िश उन्होंने अपने घर में रखे हुए थे। तो हम लोग हर हफ़्ता उसको सफ़ाई करना और एक, वैसे तो टर्टल पालना इलीगल है, पर उस टाइम पे आज से दस पंद्रह साल पहले मेरे डैड ने लाया था तो काफ़ी सालों से हमारे पास था। तो काफ़ी बड़ा भी हो गया था, बहुत छोटा सा लेके आया था और काफ़ी बड़ा हो गया था। तो मैं आपको बता दूँ कि शादी हमारी मेरी फ़िक्स हुई थी और उस वक्त you know कहते हैं ना कि कभी कभी कुछ ऐसी मुसीबत हमारे ऊपर आती है जिसको मुसीबत को टालने के लिए कोई घर का पालतू जानवर या आ, कोई भी हम जैसे फ़िश है या कोई ऐसी बकरी है मुर्गी है तो वो मुसीबत अपने ऊपर ले लेते हैं और वो गुज़र जाते हैं। तो ऐसे ही हुआ जिस वक्त मेरी शादी फ़िक्स हुई थी और उसके एक दो महीना पहले पता नहीं अचानक से मेरे घर की सारी फ़िश एक के बाद एक मरने लगे। मेरे जो टर्टल था वो इतना अच्छा खासा एक दो साल दो साल के ज़्यादा ही जी जिया था वो और अचानक से उसकी डेथ हो गई। तो हम लोगों को समझ में नहीं आया। फिर बाद में काफ़ी लोगों से हमने जानकारी ली, पूछा कि क्या है, कैसे हुआ ये। तो उन्होंने कहा कि ऐसे ऐसे होता है, जानवर जब कोई मुसीबत घर पे आती है तो वो अपने ऊपर ले लेते हैं। तो यही समझो कि जो मुसीबत आने वाली थी वो टल गई। और बस फिर शादी हुई, उसके बाद से तो मेरा मन ही उड़ गया कि फ़िश पालूँ वगैरह ऐसा कुछ। पर बहुत दिनों से मेरे हाँ हस्बैंड कह रहे थे कि फ़िश लेते हैं, फ़िश लेते हैं। तो फिर ले लिया फाइनली। ये मेरी बच्ची बहुत ज़िद करती थी कि उसको कुछ एक्सपेरिमेंट करना है तो हमने ये ऑनलाइन सोप का बॉक्स मंगाया था और घर पे ही सोप बनाया था। तो <laughs> कुछ ना कुछ बच्चों को एक्टिविटी देनी चाहिए ताकि बच्चे बिज़ी रहे। मेरे बेटे के पास बहुत फ्री टाइम है क्योंकि वो स्कूल बंद हो चुके हैं और घर से पढ़ाई हो रही है। तो दिन हफ़्ते में दो दिन क्ला, तीन दिन क्लास होती है दो घंटे की और बाकी तीन पूरा दिन वो लोग खेलते रहते हैं, मस्ती करते रहते हैं। तो बस हम कुछ ना कुछ एक्टिविटी ख़रीद के इनको ला कर देते हैं ताकि ये जो है बिज़ी रहें। तो ये सोप हमने लेकर आए थे, ये इसमें कुछ गुलाब के पत्ते दिए थे और स्क्रब दिया था और कलर और फ्रेगरेंस वगैरह कुछ दिया था। और इसे क्या कहते हैं मुझे पता नहीं है, वो जो वाइट वाइट है मोम की तरह था तो उसको पिघला के हमें, उसको मेल्ट करके हमें उस जो प्लास्टिक का जो मोल्ड है उसके अंदर हमको डालना था। और तो इन लोगों ने कहा कि चलो मम्मी हम लोग को ये करना है, तो मैंने बोला ठीक है मैं अपना नया पेन नहीं दूंगी, ये मेरा पुराना पेन है इसी में करो, अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो मेरा नया पेन ख़राब हो जाएगा। तो ये मैंने उनको पुराना पेन दे दिया था जो काफ़ी निकला हुआ है, सब उसका जो ब्लैक है वो सब निकल गया है। तो वही मैं फ़िश को के बारे में बता रही थी आप लोगों को कि फ़िश जो है बहुत ही आ, हम किसी अगर जानवर को पालते हैं तो उनसे हमारा एक लगाव हो जाता है और अगर उन, उन मतलब उनको कुछ हो जाता है तो you know एक तरह से हमारा दिल उठ जाता है। जैसे कि बचपन में मुझे काफ़ी कुछ लिखने का पढ़ने का बहुत शौक़ था, मैं कहानियाँ बहुत पढ़ती थी, मैं बहुत सारी पहेलियाँ लिखा करती थी, मैं नज़में लिखा करती थी, मैं स्टोरीज़ लिखा करती थी। और जैसे ही वो, जैसे मैंने आपको बताया था दो व्लॉग पहले आपने देखा होगा, मैंने अपने छब्बीस जुलाई जून का ज़िक्र किया था कि किस तरह से हमारे घर में पानी भर गया था। तो उसी पानी में मेरी सारी जो चीज़ें हैं वो अचानक से सब मतलब ऐसा हो गया कि मेरा सारा शौक़ ही चला गया क्योंकि सब ख़त्म हो गया था, सारी चीज़ें सारी बुक सब डूब गई थी, जो भी मेरी बचपन से लेके मेहनत की थी मैंने सब एकाएक ख़त्म हो गई थी। तो फिर मेरा कुछ मूड ही नहीं हुआ। फिर मैंने फिर पढ़ाई किया, कॉलेज किया, बस फिर जॉब किया और शादी कर लिए। तो अभी अभी मुझे कुछ पोएम लिखने का शौक़ था तो मैंने दो तीन पोएम लिखी भी है। और अगर आप मेरे प्लेस प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ पे मैंने एक सेक्शन भी बनाया हुआ है जिसमें मैंने अपनी पोएम्स डाली है, तो आप ज़रूर देखिएगा, अगर आपको हो सकता है आपको इंटरेस्ट आए आप देखें। तो बस इसी तरह से आप मेरे व्लॉग्स देखते रहिए, मैं कुछ कुछ अपने बारे में कुछ कुछ चीज़ें इंटरेस्टिंग आपको बताती रहूँगी, आप मुझे गाइड करते रहिए कि आपको, अगर आप मुझे मेरे वीडियोस देखते रहोगे तो मुझे लगेगा कि हाँ आपको मेरी लाइफ में इंटरेस्ट है, अगर नहीं देखोगे तो मैं समझ जाऊँगी और मैं ये भी व्लॉगिंग करना बंद कर दूँगी, कुछ और नया आ, हम लोग सोचेंगे। ये मोल्ड जो है ना प्लास्टिक का है, जिसकी वजह से ये पिघल के आ, एक साइड से चपटा हो गया था तो सारा बाहर निकल गया था।
ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉगिंग में फिर कुछ नई बातों के साथ आपका मनोरंजन करने के लिए, कुछ नई कहानियों के साथ। तब तक के मेरे वीडियोस देखते रहिए, लाइक शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए अगर आप नए हैं तो। Thank you for watching.